सियासत में।
मुख्यमंत्री उत्तराखंड के harish rawat जी हमारे साथ जुड़ गए। harish rawat जी बहुत बहुत स्वागत है सर। कैसे देख रहे हैं exit poll sir, क्या कहता आपका अनुमान, क्योंकि आप एक सूबे के मुख्यमंत्री रहे, केंद्रीय मंत्री रहे, क्या इनपुट्स मिल रहे हैं सर?
देखिए, लोगों ने बदलाव के लिए वोट दिया है। ये दो हज़ार चौदह के बाद पहली बार है जब लोगों ने अपने को, अपनी समस्या को, अपने घर को, अपने परिवार को, अपने मसाइल, अपने मामलों को देख करके अपना मन निर्धारित किया है और वोट दिया है। और ये वोट परिवर्तन के लिए हुआ, बदलाव के लिए हुआ है। और ये बात अलग है कि पहले चरण में ज़रा सा बयार धीमी थी, मगर दूसरे चरण से वो बयार बदलाव की बड़ी तेज हो गई और बदलाव आ रहा है, इंडिया जीत रहा।
सर, उत्तराखंड में क्या लग रहा है, पांचों सीटों को लेकर आपको इस बार खाता खोल पाएगी कांग्रेस या फिर पिछली बार जैसी स्थिति है?
बिल, बिल, बिल्कुल खोलेंगे और पांचों सीटों पे हम बहुत कड़ी टक्कर दे रहे हैं। जो पार्टी पहले ये कह रही थी कि हम पाँच लाख से प्रत्येक सीट को जीतेंगे, अब वो पार्टी अपने को सैकड़ों में गिन रही है, कह रही भाई इतने सौ से जीतेंगे नहीं जीतेंगे। ये स्थितियां हैं। पांचों सीटों में कुछ भी हो सकता है और मुझे पूरी पूरा यकीन है कि ज़्यादातर सीटें आ, इंडिया के पक्ष में आएंगी,
रावत साहब एक बहुत बड़ा सवाल है, अभी कुछ चैनल्स के exit poll आने आने शुरू हो गए, चार सौ पार का नारा तो नहीं बन रहा, लेकिन एन डी ए की सरकार बनती नजर आ रही है exit poll पर, आपको भरोसा है?
कांग्रेस के पक्ष में आएंगी। नहीं, देखिए, आप आते आते उत्तर प्रदेश के आखिरी चरण और देखिए ये चरण वाइज जो है, जितने बाद के चरण हुए हैं उनमें जो बदलाव की बयार है वो बड़ी प्रचंड रही है, बड़ी तेज रही है। आप देखिएगा अब ये जो है, जो पहले दूसरे चरण के जहाँ वोट पड़े हैं उनका रुझान आ रहा है। जैसे जैसे अगले चरणों के वोट के रुझान आएंगे तो वो रुझान बदलाव के पक्ष में होंगे और इंडिया को उसका लाभ मिलेगा, गठबंधन को लाभ मिलेगा।
सर सर वैसे देखिए नेता है और आप पार्टी के बड़े लीडर है, और हार तब तक नहीं माननी चाहिए जब तक पूरे वो नतीजे नहीं आ जाते। लग रहा आपका अनुमान लग रहा है कि आप तो तजुर्बेकार नेता, बहुत वरिष्ठ नेता है सर, लग रहा है कि आपकी इंडिया गठबंधन की सरकार बन पाएगी?
देखिए, सरकार बनेगी और कांग्रेस को बहुत अच्छी सीटें मिलेंगी, गठबंधन को भी बहुत अच्छी सीटें मिलेंगी। और हम नहीं कह रहे हैं कि हमको प्रचंड बहुमत मिलेगा जैसा उनके चार सौ पार का दावा था, हमारा वो दावा नहीं है, लेकिन हम सरकार बनाने लायक हमको बहुमत मिल जाएगा।
लेकिन एक सर सवाल आपसे मेरा भी है, क्योंकि जे पी आप भी ग्राउंड पर रहे तो ज्यादातर लोगों ने इस बात का जिक्र किया और कहीं ना कहीं इसका नुकसान आपको भी है कि अभी तक पीएम फेस ही क्लियर नहीं हुआ, यानी जो लीडर है, लीडरशिप है, वही क्लियर नहीं हुई है और इसी वजह से कहीं ना कहीं लोगों के सामने एक मजबूरी भी रही है कि हमें वोट देना पड़ रहा है।
देखिए, हमने हमने गठबंधन के बनते ही इस बात को क्लियर कर दिया था कि पहले हम बहुमत प्राप्त करेंगे, उसके बाद प्रधानमंत्री कौन होगा उसका चयन करेंगे जो है। और एक मिनिमम प्रोग्राम के साथ आप विश्वास करिए, हम पांच साल सरकार चलाने वाला, अच्छी सरकार चलाने वाला प्रधानमंत्री देंगे।
सर आपके बेटे भी चुनावी मैदान में हैं सर, आपके परिवार के लोग भी चुनावी मैदान में हैं, क्या इनपुट मिल पा रहे हैं सर उनको लेकर?
बहुत अच्छा संघर्ष है और मुझे पूरा विश्वास है कि हमारे कुलदेवता का आशीर्वाद जो है मेरे बेटे के साथ रहा है।
ठीक, तो पांच में से कितनी सीट देंगे सर कांग्रेस को आप उत्तराखंड में?
देखिए, हम पा, पांचों सीटों पर बहुत अच्छे कंटेस्ट में हैं और कुछ भी हो सकता है।
जी
मुझे आ, मुझे तो आभास ही होता है हम अधिकांश सीटें जीत जाएंगे।
जी। और सर अगर
और पहली बार ये लंबे समय बाद ऐसा आभास हो रहा है जी कि लोग परिवर्तन के लिए वोट डाल रहे हैं।
हल्द्वानी वाली सीट तो जीत ही लेंगे।
लोगों का रुझान बिल्कुल साफ दिखाई दिया है।
ठीक है रावत साहब, एक एक दो छोटे और सवाल आपसे। ये इन्होंने तो नारा कहा कि चार सौ पार, आप कितना अंदाज आपका? क्योंकि देखिए मैं इसलिए बार बार कह रहा हूं कि आप आप बहुत वरिष्ठ लीडर है कांग्रेस के, आप हवा भाप जाते हैं, आप केंद्र में रहे, राज्यसभा मेंबर रहे, लोकसभा मेंबर रहे, आप आप मुख्यमंत्री रहे एक सूबे के, तो कुछ वाइब्स तो मिल ही रही होंगी कि इतनी सीटें हम जीतकर सरकार बना लेंगे।
हमारे सारे सहयोगी, जिनमें मैं टी एम सी को भी गिनता हूं, हम हम तीन सौ के आसपास का आंकड़ा छुएंगे।
हम्म
अरे तो इतना लंबा
और टी एम सी इस बात को क्लियर कर चुकी है कि वो गठबंधन के साथ।
चलिए सर, फिर तो आपको बधाई देनी पड़ेगी पहले ही। तो सर सरकार बनाने की बधाई दे दें फिर आपको।
इतना बड़ा नेता नहीं है यहाँ पे।
आ, अभी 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 चा, चार तारीख के लिए रिजर्व रखिएगा, चार तारीख के लिए रिजर्व रखिएगा।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया harish rawat जी हमारे साथ जुड़े। उत्तर प्रदेश उत्तराखंड के आपको बता दें पूर्व मुख्यमंत्री हैं और उन्होंने कहा कि तीन सौ के आसपास हम सीटें जीत रहे हैं, उन्होंने ये जानकारी दी। बहुत बहुत शुक्रिया सर हमसे बातचीत करने के लिए। लेकिन।